प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 हिंदी की पाठ्यपुस्तक आरोह भाग 2 के गद्य खंड के अध्याय 17 में वर्णित साहित्यकार हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित ललित निबंध शिरीष के फूल पढ़ने जा रहे हैं। वीडियो भाग एक में हमने साहित्यकार हजारी प्रसाद द्विवेदी का परिचय प्राप्त किया है। इनके व्यक्तित्व के बारे में, इनके कृतित्व के बारे में हमने बहुत अच्छी तरह से पढ़ लिया है, समझ लिया है। तो आइए आज हम हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित ललित निबंध जिसका शीर्षक है शिरीष के फूल पढ़ें। शिरीष के फूल, जहां बैठ के यह लेख लिख रहा हूं उसके आगे पीछे दाएं बाएं शिरीष के अनेक पेड़ हैं। जेठ की जलती धूप में जबकि धरित्री निर्धूम अग्निकुंड बनी हुई थी, शिरीष नीचे से ऊपर तक फूलों से लद गया था। कम फूल इस प्रकार की गर्मी में फूल सकने की हिम्मत करते हैं। निबंधकार अपने निबंध की प्रारंभिक पंक्तियों में हमें शिरीष के पेड़ के बारे में, शिरीष के वृक्ष के बारे में और शिरीष के फूल के बारे में जानकारी देते हुए हमें बता रहे हैं कि जहां बैठकर यह लेख निबंधकार लिख रहे हैं उनके आगे पीछे दाएं बाएं शिरीष के बहुत सारे वृक्ष हैं, बहुत सारे पेड़ हैं। जेठ की जलती धूप में, जेठ का महीना है और इस जेठ के महीने में बहुत तेज प्रचंड गर्मी पड़ रही है। ऐसे लग रहा है मानो धूप जल रही हो, जबकि धरित्री, धरित्री से आशय है पृथ्वी, धरती, निर्धूम, निर्धूम से आशय है बिना धुएं वाला अग्निकुंड बनी हुई थी। इतनी प्रचंड गर्मी पड़ रही है जेठ के महीने में, ऐसा लग रहा है मानो धरित्री मानी धरती, निर्धूम मानी बिना धुएं का ही अग्निकुंड बनी हुई थी। बहुत प्रचंड गर्मी पड़ रही थी। शिरीष नीचे से ऊपर तक फूलों से लद गया था। ऐसी प्रचंड गर्मी में भी शिरीष का जो ये फूल है, शिरीष का जो वृक्ष है, शिरीष के वृक्ष पर ऊपर से नीचे तक बहुत सारे फूल, बहुत सारे फूल आ गए थे। यह शिरीष का वृक्ष बहुत सारे फूलों से लद गया था। कम फूल इस प्रकार की गर्मी में फूल सकने की हिम्मत रखते हैं। जब विषम परिस्थितियां हो, जब चुनौतीपूर्ण स्थितियां हो, तो उसमें बहुत कम पुष्प इस प्रकार के होते हैं जो इस शिरीष के फूल की तरह फूल सकने की हिम्मत रखते हैं, क्योंकि इस प्रकार के फूल गर्मी में, बहुत तेज प्रचंड गर्मी की स्थिति में भी फूलना हर फूल के बस की बात नहीं है। कर्णिकार, कर्णिकार से आशय है कनेर, कनेर का पुष्प, और आरगवद, आरगवद का आशय है अमलतास, अमलतास का। तो आरगवद और कनेर, कर्णिकार और आरगवद, कनेर और अमलतास की बात मैं भूल नहीं रहा हूं। लेखक कह रहा है कि मैं कर्णिकार और अमलतास की बात नहीं भूल रहा हूं, वे भी आसपास बहुत हैं।
लेकिन शिरीष के साथ आरगवद की तुलना नहीं की जा सकती। आरगवद से आशय है अमलतास की। अमलतास की तुलना शिरीष के पुष्प के साथ में नहीं की जा सकती है। वह पंद्रह बीस दिन के लिए फलता फूलता है। आरगवद का, अमलतास का जो पेड़ है, उसके जो पुष्प हैं, वह पंद्रह बीस दिनों के लिए ही फलते फूलते हैं। बसंत ऋतु के पलास की भांति, जिस प्रकार बसंत ऋतु में पलास पलास का पुष्प, पलास कहते हैं टेसू टेसू का पुष्प, टेसू का पुष्प खिलता है, जिस प्रकार से बसंत ऋतु में पलास का पुष्प खिलकर शोभायमान होता है, लेकिन यह पंद्रह बीस दिन तक के लिए ही होता है। पंद्रह बीस दिन तक के लिए ही ये फलता फूलता है, अपना सौंदर्य बिखेरता है। कबीरदास को इस तरह पंद्रह दिन के लिए लहक उठना पसंद नहीं था। कबीरदास जी का यह मानना था कि पंद्रह दिन के लिए यदि कोई फूल खुशबू फैलाए, अपनी अपनी चटकदार रंगों को प्रसारित करे और पंद्रह दिन के बाद उसका जीवन काल समाप्त हो जाए, तो यह पंद्रह दिन की, पंद्रह दिन की सीमित अवधि में लहकना कबीरदास जी को पसंद नहीं था। यह भी क्या कि दस दिन फूले और फिर खंकड़ के खंकड़। कबीरदास जी का मानना था कि दस दिन तो फूले, दस दिन तो बहुत प्रसन्नता से रहे, बहुत सुख से रहे, बहुत हर्ष और उत्साह के साथ में रहे और दस दिन के बाद में सूख गए, वही दुख में, निराशा में, अवसाद में और इस प्रकार के अभाव के साथ में घिर गए। तो कबीरदास जी कहते हैं, दस दिन फूला फूल के खंकड़ भया पलास। दस दिन फूला फूल के खंकड़ भया पलास की पलास का जो पुष्प है ये दस दिन तो फूलता है, फलता है, अपने सुगंध बिखेरता है, अपना अपना सुगंध के साथ साथ अपने रंग बिखेरता है, लोगों को आकर्षित करता है और उसके बाद में दस पंद्रह दिन के बाद में ये खंकड़ का खंकड़ हो जाता है, सूख जाता है और इसका जीवन काल समाप्त हो जाता है। ऐसे दुमदारों से तो लंडूरे भले। कबीरदास जी कहते हैं कि इस प्रकार के सीमित जीवन काल में अपने सौंदर्य को बिखेरने वाले लोगों के बजाय तो, यानी इस प्रकार के लोगों को दुमदार कहा गया है। दुमदार से आशय है ऐसे लोग जिनके पूंछ होती है, ऐसे पूंछ वाले लोगों के बजाय तो लंडूरे भले। लंडूरे का आशय है बिना पूंछ के, जिनके पूंछ नहीं होती। तो इस प्रकार के दुमदारों से तो लंडूरे भले, इस प्रकार की पूंछ वालों से तो बिना पूंछ वाले ही ज्यादा अच्छे हैं। फूल है शिरीष। और इस प्रकार से अब लेखक अपनी बात कहते हुए प्रमुखता प्रदान कर रहे हैं शिरीष को। कहते हैं फूल है शिरीष, बसंत के आगमन के साथ लहक उठता है। जो लहक उठता है बसंत के आगमन के साथ और आषाढ़ तक जो निश्चित रूप से मस्त बना रहता है, और आषाढ़ का महीना जब तक रहता है तब तक यह पलाश यह जो शिरीष का फूल है, ये एकदम मस्ती के साथ में अपना सौंदर्य बिखेरता रहता है, अपने अस्तित्व को बनाए रखता है। आषाढ़ तक जो निश्चित रूप से मस्त बना रहता है, मन रम गया तो भरे भादों में भी निर्घात फूलता रहता है। और यदि इस पुष्प का, शिरीष के पुष्प का मन रम गया, यदि इसे और अधिक दिनों तक फूलने का मन हो गया तो यह निर्घात, निर्घात से आशय बिना आघात या बिना बाधा के लगातार भरे भादों तक, भादों के महीने तक भी यह फूलता रहता है। बसंत ऋतु से यह फूलना शुरू करता है और बसंत के बाद में आषाढ़ का जो महीना है वहां तक तो यह निश्चित रूप से बहुत मस्ती के साथ फूलता फलता ही है, अपने सौंदर्य को बिखेरता ही बिखेरता है। अगर इसका मन रम गया तो यह भादों के महीने में भी बिना किसी बाधा के अपना सौंदर्य बिखेरता रहता है, फलता फूलता रहता है। मन रम गया तो भरे भादों में भी निर्घात फूलता रहता है। जब उमस से प्राण उबलता रहता है और लू से हृदय सूखता रहता है। जो जेठ का महीना है उसके अंदर बहुत तेज गर्मी पड़ती है, बहुत तेज उमस भी होती है और इस प्रकार से उमस की स्थिति, उमस से आशय है पसीना बहाने वाली तेज गर्मी, ऐसी गर्मी जिसके अंदर बहुत पसीना बाहर निकलता है, मन बहुत व्याकुल और छटपटाहट में भर जाता है, बहुत तेज गर्मी लगती है। इस प्रकार उमस से जब प्राण उबलता है, प्राण उबलने से आशय है जीवन संकट में पड़ जाना, भयानक कष्ट में होना, बहुत व्याकुलता होना रहता है और लू से हृदय सूखता रहता है। और बहुत तेज जब प्रचंड गर्मी के थपेड़े लगते हैं, जब लू चलती है, तो एकमात्र शिरीष ही कालजयी, कालजयी से आशय होता है काल को जीतने वाला, समय को जीतने वाला। अवधूत, अवधूत से आशय है संसार के सुख दुख विषय भोग तथा बंधनों से ऊपर उठा हुआ व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो संसारिक बंधनों से ऊपर उठा हुआ है, जो सुख दुख से ऊपर उठा हुआ है, जो विषय भोग से ऊपर उठा हुआ है, इस प्रकार के व्यक्ति को, इस प्रकार के साधु संन्यासी व्यक्ति को अवधूत कहा गया है। तो शिरीष को कालजयी, जो काल पर विजय प्राप्त कर ले तथा सांसारिक सुख दुख विषय भोग और बंधनों से ऊपर उठा हुआ व्यक्ति की तरह अवधूत के रूप में कहा गया है। एकमात्र शिरीष को कालजयी अवधूत के बारे में की भांति जीवन की अजेयता, अजेयता से आशय होता है कभी भी पराजित न होने का भाव, कभी भी पराजित न होने के भाव का मंत्र प्रचार करता रहता है। यह एकमात्र शिरीष ही है जो अवधूत की भांति समय को जीतने वाले कालजयी की तरह अपनी अजेयता का, कभी भी पराजित न होने के मंत्र का प्रचार करता रहता है। यद्यपि कवियों की भांति हर फूल पत्ते को देखकर मुग्ध होने लायक हृदय विधाता ने नहीं दिया है। फूलों को, पत्तियों को और इस प्रकार की विभिन्न प्रकार की सांसारिक आकर्षण से भरी हुई चीजों को देखकर उन पर मुग्ध होने का हृदय लेखक कह रहे हैं कि उन्हें प्राप्त नहीं हुआ है, विधाता ने उन्हें ऐसा हृदय नहीं दिया है। यद्यपि कवियों की भांति हर फूल पत्ते को देखकर मुग्ध होने लायक हृदय विधाता ने नहीं दिया है, परंतु नितांत ठूंठ भी नहीं हूं। नितांत मानी पूरी तरह से, नितांत का आशय है पूरी तरह से, ठूंठ होना, हृदयहीन होना, बिल्कुल बेरस होना, नीरस होना, बिल्कुल बेरस भी नहीं हूं, नीरस भी नहीं हूं, हृदयहीन भी नहीं हूं। यहां अमिधा के अंदर इस बात को कहा गया है। ठूंठ होने से मतलब है किसी वृक्ष या पौधे को काटे जाने के बाद जमीन के ऊपर वह रह जाए और अवशेष जो भाग रहता है जिसको ठूंठ कहा जाता है, जिसके अंदर सरसता नहीं होती, फूल पत्ते इत्यादि नहीं होते, केवल वह तने के रूप में एक ठूंठ का भाग रहता है। यहाँ पर आशय यह है, नितांत ठूंठ भी नहीं हूँ, ठूंठ से आशय है हृदयहीन भी नहीं हूँ, नीरस भी नहीं हूँ, बेरस भी मैं नहीं हूँ। शिरीष के पुष्प मेरे मानस में थोड़ा हिल्लोल जरूर पैदा करते हैं। जो शिरीष के पुष्प है ये मेरे मानस में, ये मेरे मन मस्तिष्क में, ये मेरे हृदय में थोड़ा हिल्लोल, हिल्लोल से आशय है लहर उत्पन्न करना, उत्साह उत्पन्न करना, उमंग उत्पन्न करना, ये हिल्लोल जरूर पैदा करते हैं। जो शिरीष के पुष्प हैं ये मेरे हृदय में हिल्लोल पैदा करते हैं, उत्साह पैदा करते हैं, उमंग पैदा करते हैं। शिरीष के वृक्ष बड़े और छायादार होते हैं। पुराने भारत का रईस जिन मंगलजनक वृक्षों को अपनी वृक्ष वाटिका की चार दीवारी के पास लगाया करता था, उनमें एक शिरीष भी है। ऐसे लोग जो पुराने भारत के रईस, बहुत जो धनाढ्य लोग हैं, वे मंगलजनक, मंगलजनक से आशय है कल्याणकारी, मंगलमय, मंगल करने वाले वृक्षों को, इस प्रकार के वृक्ष जो मंगल करते हैं, जो मानवता को भरपूर पोषण प्रदान करते हैं, संजीवनी शक्ति प्रदान करते हैं, प्राण शक्ति प्रदान करते हैं, ऑक्सीजन गैस प्रदान करते हैं, विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियों से लाभान्वित करते हैं। इस प्रकार मंगलजनक वृक्षों को अपनी वृक्ष वाटिका की चार दीवारी के आसपास लगाया करते थे, उनमें शिरीष भी, शिरीष भी एक हुआ करता था। ये बृहत संहिता के पचपन तेरह में कहा गया है। अशोक का वृक्ष हो, अरिष्ट का वृक्ष हो, अशोक का वृक्ष है जो सदाबहार रहता है, हरे भरे पत्तों से आच्छादित रहता है और बहुत ही देखने में मनोरम और सुखद लगता है। अरिष्ट, अरिष्ट है जिसे कहते हैं रीठा का पेड़, अरिष्ट रीठे के पेड़ को कहा जाता है। पुन्नाग एक सदाबहार पेड़ होता है, पुन्नाग सदाबहार पेड़। और शिरीष के छायादार और घन मसरण, घन मसरण का आशय होता है घना चिकना, गहरा चिकना मुलायम। घन मसरण का आशय होता है गहरा चिकना, घना चिकना और मुलायम। चिकना होना, गहरा होना, घना होना और मुलायम होना, इस प्रकार के गुणों से युक्त जो जो तना है घन मसृण। हरितिमा, हरितिमा से आशय है हरियाली, हरियाली, हरितिमा हरियाली से परिवेष्टित, परिवेष्टित से आशय होता है लिपटा हुआ होना। वृक्ष वाटिका जरूर बड़ी मनोहर दिखती होगी। और इस प्रकार से जिस भी रईस की मंगलजनक वृक्षों की वृक्ष वाटिका होगी, उसकी चार दीवारी के आसपास शिरीष का भी पुष्प, शिरीष का भी पेड़ होगा, अशोक का, अरिष्ट का होगा, पुन्नाग का होगा, और शिरीष के छायादार और घन मसृण चिकने घने वृक्ष हरियाली से आच्छादित उस वृक्ष वाटिका को बहुत ही सुंदर दिखाते होंगे, बहुत ही मनोहर दिखाते होगी। वह वृक्ष वाटिका जरूर बड़ी मनोहर दिखती होगी। वात्सायन ने काम सूत्र में बताया कि वाटिका के सघन छायादार वृक्षों की छाया में ही झूला यानी प्रेंखा दोला लगाया जाना चाहिए। इन पंक्तियों के माध्यम से निबंधकार हमें बता रहे हैं कि वात्सायन, वात्सायन के, वात्सायन एक बहुत बड़े ऋषि हुए हैं और उनके ग्रंथ का नाम है कामसूत्र। तो वात्सायन ने अपने इस ग्रंथ कामसूत्र में ऐसा बताया है कि वाटिका, वृक्ष वाटिका के सघन, सघन से आशय होता है बिल्कुल घना, घने छायादार वृक्षों की छाया में ही झूला लगाया जाना चाहिए, जिस पर नायक और नायिका झूला झूलते हैं। इस प्रकार का झूला यानी प्रेक्षा दोला, प्रेक्षा दो, प्रेंखा दोला से आशय होता है झूला, झूला लगाया जाना चाहिए। यद्यपि पुराने कवि बकुल के पेड़ में ऐसी दोलाओं को लगा देखना चाहते थे। बकुल, बकुल से आशय होता है मोलश्री का वृक्ष। जो मोलश्री के वृक्ष हैं उनकी लताओं में ही, उन, उन मोलश्री के वृक्ष की शाखाओं पर ही इस प्रकार की दोलाओं को, दोलाओं से आशय है इस प्रकार के झूलों को लगा देखना चाहते थे। पर शिरीष भी क्या बुरा है। लेकिन यहाँ पर निबंधकार यह प्रश्न पूछते हैं कि शिरीष का वृक्ष भी झूला लगाने के लिए बुरा नहीं है, डाल इसकी अपेक्षाकृत कमजोर जरूर होती है। और जो दूसरे वृक्षों की बात की है, बकुल के वृक्ष की बात की है, अन्य दूसरे वृक्षों की बात की है, उनकी अपेक्षा, उनकी अपेक्षाकृत इसकी डाल थोड़ी कमजोर जरूर होती है, पर उसमें झूलने वालियों का वजन भी तो बहुत ज्यादा नहीं होता। जिस प्रकार कविताओं में कवियों ने इन वृक्षों पर लगे हुए झूलों में झूलने वाली नायिकाओं के बारे में बताया गया है, तो यहाँ पर निबंधकार यह कहते हैं कि उन झूलों पर झूलने वाली नायिकाओं का वजन, झूलने वालियों का वजन भी बहुत ज़्यादा नहीं होता, वे भी बहुत कम वजन की होती है। कवियों की यही तो बुरी आदत है कि वजन का एकदम ख्याल नहीं करते। मैं तन, तुंदिल नरपतियों, तुंदिल से आशय होता है बड़ी तोंद वाले, नरपतियों नरपतियों से आशय होता है इस प्रकार के राजा, इस प्रकार के राजा और महाराजा की बात मैं नहीं कर रहा हूं, वे चाहे तो लोहे का पेड़ बनवा लें। साहित्यकार इन पंक्तियों के माध्यम से ये कह रहे हैं कि भारी भरकम शरीर वाले, बड़ी तोंद वाले, बहुत अधिक वजन वाले, मैं तुंदिल नरपतियों, राजा महाराजाओं की बात नहीं कर रहा हूं, वे चाहें तो लोहे का पेड़ बनवा लें और उसके ऊपर अपने लिए झूलने के लिए झूला लगवा लें। शिरीष का फूल संस्कृत साहित्य में बहुत कोमल माना गया है। मेरा अनुमान है कि कालिदास ने यह बात शुरू शुरू में प्रचार की होगी। संस्कृत साहित्य में हम ये पाते हैं कि शिरीष के फूल को बहुत कोमल फूल कहा गया है। संस कालिदास जो महान कवि कालिदास है, संस्कृत के महान कवि कालिदास है, उन्होंने शुरू शुरू में इस बात को प्रचारित किया। उनका इस पुष्प पर कुछ पक्षपात था, मेरा भी है। यहाँ साहित्यकार, निबंधकार ये कह रहे हैं कि जिस प्रकार कालिदास इस शिरीष के पुष्प को बहुत अधिक पसंद करते थे, उसके साथ अपने आप को भावनात्मक रूप से भी जोड़ लेते थे, वैसे ही साहित्यकार, निबंधकार हजारी प्रसाद द्विवेदी भी अपने आप को इस पक्ष, इस पुष्प के साथ में अपने आप का जुड़ाव पाते हैं। और वे कहते हैं कि जिस प्रकार कालिदास का पक्षपात इस पुष्प को लेकर था, उस प्रकार का पक्षपात साहित्यकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का भी रहा है। कह गए हैं, शिरीष पुष्प केवल भौरों के पदों का कोमल दबाव सहन कर सकता है। कालिदास ने कहा, कालिदास जी ने कहा कि जो शिरीष का पुष्प है ये केवल भौरों के पदों का, पदों से आशय पैरों का, केवल भौरों के पदों का कोमल दबाव ही सहन कर सकता है, पक्षियों का बिल्कुल नहीं। इतना कोमल होता है शिरीष का फूल, ऐसा कालिदास जी ने कहा है कि वह केवल भौरों के पदों का ही कोमल दबाव सहन कर सकता है, पक्षियों का दबाव तो बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकता। पदम सहेत भ्रमरस्य पेलवम शिरीष पुष्पम न पुनः पततृणाम। इस प्रकार से पदम सहेत भ्रमरस्य पेलवम शिरीष पुष्पम न पुनः पततृणाम। पतत यहाँ पर पेलवम से आशय है कोमल और शिरीष पुष्प न पुनः पततृणाम, इससे आशय है, पततृणाम से आशय है पक्षियों का। पदम सहित भ्रमरस्य पेलवम, यानी यह भौरों के कोमल पदों का दबाव सहन कर सकता है। शिरीष पुष्प, शिरीष फूलों का और पक्षियों, शिरीष जो पुष्प है यह पक्षियों का दबाव तो बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकता। पत तृणाम यानी पक्षियों का दबाव तो शिरीष का फूल कभी भी सहन नहीं कर सकता, ऐसा कालिदास जी ने कहा है। अब मैं इतने बड़े कवि की बात का विरोध कैसे करूं? सिर्फ विरोध करने की हिम्मत न होती तो भी कुछ कम बुरा नहीं था, यहां तो इच्छा भी नहीं है। खैर मैं दूसरी बात कह रहा हूं। शिरीष के फूलों की कोमलता देखकर परवर्ती कवियों ने समझा, परवर्ती मानी पहले के, पूर्ववर्ती, इसके बाद के जो कवि हैं उन्होंने ये बात समझी कि उसका सब कुछ कोमल है, कि शिरीष का जो पुष्प है उसका सब कुछ कोमल है। जिस प्रकार से कालिदास ने कहा कि वह केवल भौरों का ही दबाव सहन कर सकता है, पक्षियों का दबाव सहन नहीं कर सकता, बहुत कोमल पुष्प है, ऐसा नहीं है, यह भूल है। इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी स्थान नहीं छोड़ते। जब तक नए फल पत्ते मिलकर धकिया कर उन्हें बाहर नहीं कर देते तब तक वे डटे रहते हैं। धकिया कर यानी धक्का मारकर उन्हें बाहर नहीं कर देते तब तक डटे रहते हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से निबंधकार हमें इस बात को स्पष्ट रूप से बता रहे हैं कि इसके जो फल हैं वो इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी, जब नए फूल निकल आए उसके बावजूद भी पुराने फल अपने स्थान पर मजबूती से टिके रहते हैं। उन फूलों को, उन फलों को हटाने के लिए नए फूलों के निकल आने पर भी वे स्थान नहीं छोड़ते। जब तक नए फल और पत्ते मिलकर उन्हें धक्का मारकर, धकिया कर बाहर नहीं कर देते तब तक वे डटे रहते हैं। वसंत के आगमन के साथ जब सारी वनस्थली पत्र पुष्प पत्र से मरमरित होती रहती है, शिरीष के पुराने फल बुरी तरह खड़खड़ाते रहते हैं। साहित्यकार ने ऊपर की तरफ पंक्ति में जो कहा है कि शिरीष के फूलों की कोमलता देखकर परवर्ती कवियों ने समझा कि उसका सब कुछ कोमल होता है, यह भूल है। इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी अपना स्थान नहीं छोड़ते। यहाँ पर साहित्यकार एक व्यंग्य भी करना चाहता है कि ऐसे नेता, इस प्रकार के नेतृत्व प्रदान करने वाले लोग जिन्होंने बहुत जी-, लंबी जीवन अवधि तक नेतृत्व प्रदान कर दिया है और बहुत लंबी अवधि के बाद में जब नई पौध आ रही है, नई पीढ़ी आ रही है नया नेतृत्व देने के लिए, फिर भी पुरानी पीढ़ी के लोग जो नेतृत्व प्रदान कर रहे हैं वो जमे रहते हैं। नई पीढ़ी के नेतृत्व प्रदान करने वाले लोग जब तक उनको धकिया कर बाहर नहीं निकाल देते तब तक वो पूरी तरह से जमे हुए ही रहते हैं। इस प्रकार इन पंक्तियों के माध्यम से साहित्यकार, निबंधकार हमें यही बात स्पष्ट रूप से कहना चाहते हैं कि इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी अपना स्थान नहीं छोड़ते, जब तक नए फल पत्ते मिलकर धकिया कर उन्हें बाहर नहीं कर देते तब तक वे डटे रहते हैं। बसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली, वनस्थली से आशय है यहाँ पर सारी की सारी जो वन प्रदेश है वह पुष्प पत्र से यानी फूल पत्तों से मरमरित, मरमरित से आशय है सरसराहट यानी पत्तों के आपस में टकराने से जो ध्वनि उत्पन्न होती है वह होती रहती है। जैसे वसंत का आगमन होता है वैसे ही पूरी वनस्थली में, पूरे वन प्रदेश में पत्र और पुष्प खिल जाते हैं, फल फूल जाते हैं और उनके आपस में टकराने से, उनके आपस में सरसराहट होने से जो ध्वनि निकलती है, सरसराहट की और पत्तों के आपस में टकराने से जो ध्वनि होती रहती है, शिरीष के पुराने फल बुरी तरह खड़खड़ाते रहते हैं। और इस प्रकार शिरीष के जो पुराने फल होते हैं ये भी बुरी तरह खड़खड़ाते रहते हैं। मुझे इनको देखकर उन नेताओं की बात याद आती है जो किसी प्रकार जमाने का रुख नहीं पहचानते। रुख पहचानना, विचार, जमाने की दिशा, जमाने की स्थिति, जमाने के हालात, जमाने का भाव, जमाने का विचार नहीं पहचानते हैं। और तब तक नई पौध के, नई पौध यानी नई पीढ़ी के लोग उन्हें धक्का मारकर निकाल नहीं देते, तब तक जमे रहते हैं। इस प्रकार इन पंक्तियों के माध्यम से साहित्यकार, निबंधकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी स्पष्ट रूप से इस बात को कह रहे हैं कि जो नेता, ऐसे नेता जो बहुत उम्र पा चुके हैं, बहुत पुराने हो चुके हैं, उनकी बात याद आती है जो किसी प्रकार जमाने का रुख नहीं पहचानते, अब देश काल परिस्थिति और जनता की नस को नहीं पहचानते, और जब तक नई पौध के लोग उन्हें धक्का मारकर यानी नया नेतृत्व प्रदान करने वाले लोग उन्हें धक्का मारकर जब तक धकिया नहीं देते तब तक वे अपने स्थान पर जमे रहना चाहते हैं। मैं सोचता हूं कि पुराने की यह अधिकार लिप्सा क्यों नहीं समय रहते सावधान हो जाती। साहित्यकार इन पंक्तियों में ऐसे नेताओं को सावचेत करते हुए कहते हैं कि जो पुराने लोग हैं, पुराने इस प्रकार के नेता लोग हैं, उनकी जो अधिकार लिप्सा है, लिप्सा से आशय यहाँ पर है लालसा है, अधिकार प्राप्त करने की लालसा है, यह समय रहते ही सावधान क्यों नहीं हो जाते। समय रहते ही वे लोग अपने आप को जागरूक करके अपना स्थान छोड़ते हुए नए नेतृत्व को अपना सारा का सारा, नए नेतृत्व को अपना सारा समर्थन और ज्ञान प्रदान करते हुए उन्हें स्थापित कर देते। जरा और मृत्यु, जरा से आशय होता है बुढ़ापा और मृत्यु, मृत्यु से आशय है मौत। जरा और मृत्यु, बुढ़ापा और मृत्यु, ये दोनों ही जगत के अति परिचित, बहुत अधिक परिचित, सुपरिचित और अति प्रमाणिक, बहुत प्रमाणिक, सर्वाधिक प्रमाणित चीजें हैं। बुढ़ापा भी आएगा, मृत्यु भी आएगी, ये बात अति परिचित है, यानी सब लोग इसको जानते हैं, अति प्रमाणित है, ये बात बिल्कुल सर्वथा पूर्णतः प्रमाणित है, सत्य है। तुलसीदास ने अफसोस के साथ इनकी सच्चाई पर मोहर लगाई थी। जरा और मृत्यु अवश्य होगी, तुलसीदास जी ने भी इस सच्चाई पर मोहर लगाई थी। मोहर लगाना, मोहर लगाने से आशय है स्वीकार करना कि धरा को प्रमाण यही तुलसी, जो फरा सो झरा, जो बरा सो बुताना। तुलसीदास जी ने भी यही कहा है जरा और मृत्यु के बारे में, बुढ़ापा और मृत्यु के बारे में तुलसीदास जी ने भी इस बात को स्वीकार करते हुए कहा है कि धरा को प्रमाण यही, इस धरती का यही प्रमाण है। तुलसीदास जी कहते हैं जो फरा सो झरा, यानी जो फला फूला वह झरा, एक दिन उसको झरना पड़ा, एक दिन उसको समाप्त होना पड़ा, उसका जीवन काल समाप्त होना पड़ा। जिसने जन्म लिया उसे समाप्त होना पड़ा, जो फला फूला उसे समाप्त होना पड़ा, जो बरा, बरा से आशय जो जला, जो जला उसे बुताना, उसे बुझना पड़ा, जो जला उसे बुझना पड़ा। मैं शिरीष के फूलों को देखकर कहता हूं कि क्यों नहीं फलते ही समझ लेते बाबा कि झड़ना निश्चित है। शिरीष के फूलों को, क्योंकि शिरीष के फूल बहुत लंबी अवधि तक फलते फूलते रहते हैं। बसंत के आगमन से लेकर के आषाढ़ और आषाढ़ के बाद भादों के महीने तक भी ये फलते फूलते रहते हैं। इस प्रकार बहुत लंबे जीवन काल में इन फूलों का जीवन काल होता है। साहित्यकार यहाँ पर कह रहे हैं कि मैं शिरीष के फूलों को देखकर कहता हूं कि क्यों नहीं फलते ही समझ लेते बाबा कि झड़ना निश्चित है, एक दिन समाप्त होना निश्चित है, मृत्यु होना निश्चित है। सुनता कौन है? काल, महाकाल देवता सपासप कोड़े चला रहे हैं। महाकाल देवता यानी मृत्यु के देवता सपासप, सपासप से आशय है कोड़े मारने से उत्पन्न होने वाला शब्द सपासप। काल देवता सपासप कोड़े चला रहे हैं। सपासप से आशय बहुत जल्दी जल्दी कोड़े चला रहे हैं। जीर्ण, जीर्ण से आशय है पुराने और वृद्ध और दुर्बल झड़ रहे हैं। जो पुराने हैं, वृद्ध हैं, दुर्बल हैं, ये महाकाल देवता के कोड़ों की मार सहन नहीं कर पाते, जल्दी जल्दी झड़ रहे हैं, जल्दी जल्दी मृत्यु को प्राप्त हो रहे हैं। जिनमें प्राण कण, जिनमें प्राण तत्व, जिनकी जीवनदायी शक्ति थोड़ा भी ऊर्ध्वमुखी है, ऊर्ध्वमुखी से मतलब है ऊपर की ओर उठी हुई है, उन्नतशील है, वे टिक जाते हैं। बस केवल उन्हीं के प्राण बचते हैं जिनकी जीवनदायी शक्ति ऊंची उठी हुई है। दुरंत, दुरंत से आशय है जिसका अंत होना कठिन है। प्राणधारा, प्राणधारा से आशय है जीवनदायी शक्ति। ऐसी जीवनदायी शक्ति जिसका अंत होना कठिन है, उसके सर्वव्यापक, सर्वव्यापक यानी सब जगह व्यापक कालाग्नि, काल रूपी मृत्यु की अग्नि का संघर्ष निरंतर चल रहा है। काल रूपी मृत्यु का संघर्ष निरंतर चल रहा है। किन किन के बीच चल रहा है? दुरंत प्राणधारा, ऐसी प्राणधारा जिसका अंत होना कठिन है उसके बीच में, और सर्वव्यापक कालाग्नि, सब जगह व्याप्त मृत्यु की आग का संघर्ष निरंतर चल रहा है। मूर्ख समझते हैं कि जहां बने हैं वहीं देर तक बने रहें तो काल देवता की आंख बचा जाएंगे। यहां पर भी व्यंग करते हुए साहित्यकार कहते हैं कि मूर्ख लोग ऐसा समझते हैं कि वे जहां बने हैं, जहां अभी हैं उनका अस्तित्व, अगर देर तक अपने अस्तित्व को वो बनाए रखेंगे तो काल देवता की आंख बचा जाएंगे। भोले हैं वे, भोले हैं वे, यानी वो सच्चाई को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। हिलते डुलते रहो, स्थान बदलते रहो, हिलते डुलते रहो, स्थान बदलते रहो, आगे की ओर मुंह किए रहो तो कोड़े की मार से बच भी सकते हो। लगातार स्थान बदलते रहो, बदलते रहो, आगे की तरह मुंह करते हुए निरंतर जीवन पथ पर चलते रहो तो कोड़े की मार से बच भी सकते हो। जमे की मरे, एक स्थान पर अगर जम गए तो मरना निश्चित है। एक एक बार मुझे, एक एक बार मुझे मालूम होता है कि यह शिरीष एक अद्भुत अवधूत है। अवधूत से आशय है जिसे संसार का कोई राग नहीं, कोई सुख दुख से लिपटा हुआ नहीं, किसी भी प्रकार का जिसे राग नहीं, सांसारिक वस्तुओं का आकर्षण नहीं, इस प्रकार से सांसारिक आकर्षण से मुक्त साधु संन्यासी, इस प्रकार से ये अद्भुत अवधूत है। दुख हो या सुख, वह हार नहीं मानता, न ऊधो का लेना न माधो का देना। जब धरती और आसमान जलते रहते हैं तब भी यह हजरत न जाने कहाँ से अपना रस खींचते रहते हैं। यहाँ पर हजरत जो संबोधित किया गया है श्रीमान माननीय व्यक्ति के रूप में, श्री वृक्ष को ये व्यंग में शब्द प्रयोग किया गया है हजरत, यानी शिरीष वृक्ष को व्यंग में साहित्यकार ने हजरत कहकर संबोधित किया है कि ये हजरत न जाने कहाँ से अपना रस खींचते रहते हैं। रस से आशय है प्राणदायी शक्ति खींचते रहते हैं, जल खींचते रहते हैं। तब भी यह हजरत न जाने कहाँ से, यानी शिरीष का वृक्ष है, बहुत प्रचंड गर्मी में भी अपना प्राण रस खींच करके अपने आप को जीवित बनाए रखता है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार से एक अवधूत अपने आप को सुख हो या दुख हो कभी हार नहीं मानता। एक अवधूत को न ऊधो का लेना न माधो का देना। जब धरती और आसमान दोनों जलते रहते हैं तब भी यह शिरीष का जो पेड़ है, शिरीष का जो फूल है, यह अवधूत की तरह न जाने कहां से अपना जीवन रस प्राप्त करता रहता है। और मौज में आठों याम, याम से आशय है प्रहर, आठों पहर ही यह मस्त रहता है। एक वनस्पति शास्त्री ने मुझे बताया कि यह उस श्रेणी का पेड़ है जो वायुमंडल से अपना रस खींचता है। जरूर खींचता होगा, नहीं तो भयंकर लू के समय इतने कोमल तंतु जाल और ऐसे सुकुमार केसर को कैसे उगा सकता था। तंतु जाल से आशय है तिनकों का समूह और सुकुमार से आशय है कोमलता लिए हुए केसर को कैसे उगा सकता था। अवधूतों के मुंह से ही संसार की सबसे सरस रचनाएं निकली है। जो संसार को, जो संसार में सुख दुख का अनुभव एक समान करते हैं, ऐसे लोग जो संसार के सुख में सुखी नहीं होते, दुख में दुखी नहीं होते, संभाव में बने रहते हैं, इस प्रकार के जो अवधूत सरीखे लोग हैं उनके मुंह से ही संसार की सबसे सरस रचनाएं निकली है। कबीर बहुत कुछ बहुत कुछ इस शिरीष के समान ही थे। कबीर दास जी को भी निबंधकार ने शिरीष की तरह ही कहा है।
मस्त और बेपरवाह पर सरस और मादक। उन्हें मस्त और बेपरवाह कहा है, साथ ही साथ उन्हें सरस भी कहा है और मादक भी कहा है, मदहोश करने वाला भाव जगाने वाला व्यक्ति भी कहा है। कालिदास भी जरूर अनासक्त योगी रहे होंगे। अनासक्त यानी निर्लिप्त, भोग की भावना से अप्रभावित योगी रहे होंगे। शिरीष के फूल फक्कड़ाना मस्ती से ही उपज सकते हैं। फक्कड़ाना से आशय होता है सांसारिक मोह माया से मुक्त मनुष्य के जैसा फक्कड़ की तरह रहना, जिसे सांसारिक मोह माया का कोई लेना देना नहीं, इस प्रकार का जो व्यक्ति है, इस प्रकार से शिरीष का जो फूल है वह फक्कड़ाना मस्ती से ही उपज सकते हैं। और मेघदूत का काव्य उसी प्रकार के अनासक्त, अनाविल, उन्मुक्त हृदय में उमड़ सकता है। अनाविल, अनाविल से आशय है पवित्र, स्वच्छ और शुद्ध। उन्मुक्त, उन्मुक्त से आशय है बिल्कुल द्वंद्व से मुक्त, इसमें किसी प्रकार का कोई द्वंद्व नहीं हो, ऐसा पवित्र, ऐसा शुद्ध जो हृदय है उसी में मेघदूत का काव्य अनासक्त भाव से उमड़ सकता है। हृदय में जो कवि अनासक्त नहीं रह सका, जो फक्कड़ नहीं बन सका, ऐसा कवि जो अनासक्त नहीं रह सका, जो फक्कड़ नहीं बन सका, जो किए कराए का लेखा जोखा मिलाने में ही उलझ गया, वह भी क्या कवि है। कहते हैं कर्णाट, कर्णाट कहते हैं प्राचीन काल का कर्नाटक राज्य, उसे कर्नाट कहा गया है। कर्नाट राज की प्रिया विज्जिका देवी ने गर्वपूर्वक कहा था कि एक कवि ब्रह्मा थे, दूसरे वाल्मीकि थे, तीसरे व्यास। जो कर्नाट राज की प्रिया विजिका देवी है, उन्होंने कहा था कि एक तो कवि ब्रह्मा है, दूसरे कवि वाल्मीकि है और तीसरे कवि है व्यास। एक ने वेदों को रचा, ब्रह्मा जी ने वेदों की रचना की, दूसरे ने वाल्मीकि जी ने रामायण की रचना की और व्यास ने महाभारत की रचना की। इस प्रकार जो कर्नाट राज की प्रिया विज्जिका देवी है, वे कहती है कि एक कवि तो ब्रह्मा है जिन्होंने वेदों की रचना की, दूसरे कवि वे वाल्मीकि जी को मानते हैं, मानती हैं जिन्होंने रामायण की रचना की, और तीसरे कवि के रूप में वे व्यास जी को मानती है जिन्होंने महाभारत को रचा। इनके अतिरिक्त और कोई यदि कवि होने का दावा करे तो मैं कर्नाट राज की प्यारी रानी उनके सिर पर अपना बायां चरण रखती हूं। अगर इन तीनों के अलावा, ब्रह्मा जी के अलावा, वाल्मीकि के अलावा और व्यास जी के अलावा और कोई व्यक्ति यदि कवि होने का दावा करे तो कर्नाट राज की प्यारी रानी उनके सिर पर अपना बायां चरण रखने के लिए कहती है। तेषां मूर्धनि ददामि वाम चरणम कर्णाट राज प्रिया।
मूर्धनि, मूर्धनि से आशय है सिर पर, तेषाम उनके सिर पर, ददामि वाम चरणम मैं बायां चरण रखती हूँ, कर्णाट राजप्रिया, और यह कर्णाट राजप्रिया कह रही है। मैं जानता हूं कि इस उपालंब से दुनिया का कोई कवि हारा नहीं है। उपालंब, उपालंब से आशय होता है उलाहना देना। इस उलाहना देने के बाद भी दुनिया का कोई आदमी हतोत्साहित नहीं हुआ, हारा नहीं है। पर इसका मतलब ये नहीं कि कोई लजाया नहीं तो उसे डांटा भी न जाए। यदि कोई लजाया ही नहीं तो उसे डांटा भी न जाए। पर मैं कहता हूं कि कवि बनना है मेरे दोस्तों तो फक्कड़ बनो, सीरीज की मस्ती की ओर देखो। लेकिन अनुभव ने मुझे बताया है कि कोई किसी की सुनता नहीं, मरने दो। दोस्तों अगर फक्कड़ बनो, कवि बनना है तो फक्कड़ बनो और सीरीज की मस्ती की ओर देखो, लेकिन अनुभव ने मुझे बताया है कि इस बात को कोई भी नहीं सुनता है, नहीं सुनता है तो मरने दो। कालिदास वजन ठीक रख सकते थे क्योंकि वे अनासक्त योगी की स्थिर प्रज्ञता और विदग्ध प्रेमी का हृदय पा चुके थे। स्थिर प्रज्ञता से आशय है अविचलित बुद्धि की अवस्था, जिसकी बुद्धि विचलित नहीं होती हो उसे स्थिर प्रज्ञ कहते हैं। जो सुख दुख में समान रहता हो वह स्थिर प्रज्ञ कहलाता है। विदग्ध प्रेमी, विदग्ध का आशय है बहुत अच्छी तरह से तपा हुआ प्रेमी, तो बहुत अच्छी तरह से तपे हुए प्रेमी का हृदय और स्थिर प्रज्ञता यानी बुद्धि की अविचलित दशा उन्होंने प्राप्त कर ली थी कालिदास जी ने। और कवि होने से क्या होता है, मैं भी छंद बना लेता हूँ। यहाँ पर निबंधकार कहते हैं कि कवि होने से क्या होता है, मैं भी छंद बना लेता हूँ, तुक जोड़ लेता हूँ, और कालिदास भी छंद बना लेते थे, चुक तुक भी जोड़ ही सकते होंगे, इसलिए हम दोनों एक श्रेणी के नहीं हो जाते। केवल छंद बना लेने से अथवा तुक जोड़ लेने मात्र से कोई भी उच्च स्तर के कवि की समानता नहीं कर सकता। पुराने सहृदय ने किसी ऐसे ही दावेदार को फटकारते हुए कहा था। सहृदय से आशय है उदार हृदयी व्यक्ति ने ऐसे किसी दावेदार को फटकारते हुए कहा था, वयमपि कवयः कवयः कवयस्ते कालिदासाध्या। इस प्रकार से फटकारते हुए कहा था कि वयमपि कवय, हम भी कवि हैं, कवयः कवयस्ते और कवि तो कालिदास जी भी थे, लेकिन दोनों में बहुत भारी अंतर हमें देखने को मिलता है। मैं तो मुग्ध और विस्मय विमूढ़ होकर कालिदास के एक एक श्लोक को देखकर हैरान हो जाता हूँ। मुग्ध से आशय होता है मोहित हो जाना, विस्मय विमूढ़ से आशय है आश्चर्यचकित हो जाना। जब भी मैं कालिदास के श्लोकों को पढ़ता हूँ तो मैं हैरान हो जाता हूँ, आश्चर्यचकित हो जाता हूँ, ऐसा निबंधकार कहते हैं। अब इस शिरीष के फूल का ही एक उदाहरण लीजिए। शकुंतला बहुत सुंदर थी, शकुंतला बहुत सुंदर थी। सुंदर क्या होने से, सुंदर क्या होने से कोई हो जाता है, देखना चाहिए कि कितने सुंदर हृदय से वह सौंदर्य डुबकी लगाकर निकला है। शकुंतला कालिदास के हृदय से निकली थी। जो शकुंतला का पात्र है, शकुंतला है, वह कालिदास के हृदय से उत्पन्न हुई थी। विधाता की, विधाता का आशय है परमात्मा की ओर से कोई कार्पण्य, कार्पण्य से आशय कृपणता, कोई कंजूसी नहीं की गई थी। किसी भी प्रकार से विधाता की ओर से उसके सौंदर्य में कोई कंजूसी नहीं की गई थी, उसे अतुलित सौंदर्य प्रदान किया गया था। वह अनिंद सुंदरी थी, कवि की ओर से भी नहीं, और कवि ने भी उसकी सुंदरता का बखान करने में, सुंदरता को प्रस्तुत करने में किसी प्रकार से कोई कंजूसी नहीं की। राजा दुष्यंत भी अच्छे भले प्रेमी थे। राजा दुष्यंत के बारे में साहित्यकार, निबंधकार कह रहे हैं कि राजा दुष्यंत भी अच्छे भले प्रेमी थे। उन्होंने शकुंतला का एक चित्र बनाया था, लेकिन रह रहकर उनका मन खींच उठता था। खींच से झुंझला जाते थे वो, रह रहकर उनका मन झुंझ झुंझला जाता था। शकुंतला का एक चित्र बनाया था, लेकिन मन में एक खींच का भाव आ जाता था, ऊहू कहीं न कहीं कुछ छूट गया है। वे सोचते कि इसमें, इस चित्र में कहीं न कहीं कुछ छूट गया है। बड़ी देर के बाद उन्हें समझ में आया कि शकुंतला के कानों में वे उस शिरीष पुष्प को देना भूल गए हैं। बहुत देर बाद में उन्हें यह समझ में आया कि शकुंतला के गालों, कानों में जो शिरीष का पुष्प उन्हें लगाना था वह वे लगा नहीं पाए। शकुंतला के कानों में शिरीष के पुष्प को देना भूल गए हैं, जिसके केसर गंड स्थल तक लटके हुए थे। जिसके केसर गंड स्थल तक, गंड स्थल से आशय होता है गालों तक, जिसके केसर गालों तक लटके हुए थे। और रह गया है शरद चंद। शरद चंद कहते हैं शरद ऋतु का चंद्रमा की किरणों के समान कोमल और शुभ्र, शुभ्र से आशय होता है श्वेत, सफेद, मृणाल, मृणाल कहते हैं कमल की नाल का हार, और जिसके केसर गंडस्थल तक लटके हुए थे। गंडस्थल यानी गाल, जिसके केसर जो सुंदरतम सुंदर रंग है, केसर केसरिया रंग है, वो उसके गाल तक लटके हुए थे। और शरद चंद्र की किरणें, जिस प्रकार से पूर्णिमा शरद ऋतु का जो चंद्रमा होता है, शरद ऋतु के चंद्रमा की जो किरणें होती है उसके समान कोमल, शुभ्र मानी श्वेत और मृणाल का हार, मृणाल कहते हैं कमल की नाल का हार, वो धारण किए हुए हों। कालिदास सौंदर्य के बाह्य आवरण को भेद कर उसके भीतर तक पहुंच सकते थे। बाह्य आवरण बाहरी पर्दा, बाहरी जो आवरण है, बाहरी पर्दा है, उसको भेद कर कालिदास सौंदर्य के आंतरिक भाग तक पहुंच सकते थे। दुख हो कि सुख, वे अपना भाव रस उस अनासक्त कृषि वल की भांति खींच लेते थे जो निर्दलित इक्षुदंड से रस निकाल लेता है। कृषि वल से आशय होता है खेती करने वाला किसान, और निर्दलित का आशय होता है अच्छी तरह से निचोड़ लेना, भली भांति निचोड़ा हुआ, निर्दलित बहुत अच्छी तरह से निचोड़ा हुआ। इक्षुदंड कहते हैं गन्ना, गन्ने का जो तना होता है इक्षुदंड।
कालिदास सौंदर्य के बाह्य आवरण को भेद कर उसके भीतर तक पहुंच सकते थे। दुख हो या सुख, वे अपना भाव रस उस अनासक्त कृषिवल की भांति, उस अनासक्त किसान की भांति खींच लेते थे, जो निर्दलित यानी बहुत अच्छी तरह से निचोड़े हुए गन्ने से रस निकाल लेता है। जिस प्रकार से वह बहुत अच्छी तरह से गन्ने को निचोड़ निचोड़ कर उसका पूरा रस निकाल लेता है, उस किसान की भांति कालिदास भी सौंदर्य के बाह्य आवरण की बजाय आंतरिक सौंदर्य को बाहर निकालकर भाव रस के साथ में उसको प्रस्तुत कर दिया करते थे। कालिदास महान थे क्योंकि वे अनासक्त रह सके थे। कुछ इसी श्रेणी की अनासक्ति आधुनिक हिंदी कवि सुमित्रा नंदन पंत में भी है। कवि सुमित्रा नंदन पंत में भी इस प्रकार की अनासक्ति देखने को मिलती है जैसी कि कालिदास में देखने को मिला करती थी। कविवर रविंद्रनाथ में यह अनासक्ति थी। और साथ ही साथ निबंधकार यहाँ यह भी जोड़ते हैं कि सुमित्रा नंदन पंत के अलावा कविवर रविंद्रनाथ में भी यह अनासक्ति का भाव उपस्थित था। एक जगह उन्होंने लिखा, राजोद्यान का सिंह द्वार कितना ही अभ्रभेदी क्यों न हो, उसकी शिल्प कला कितनी ही सुंदर क्यों न हो, वह यह नहीं कहता कि हम में आकर ही सारा रास्ता समाप्त हो गया। सिंहद्वार, सिंहद्वार से आशय होता है प्रधान दरवाजा। अभ्रभेदी, अभ्रभेदी से आशय है गगनचुंबी, आसमान को छूने वाला क्यों न हो। एक जगह पर उन्होंने लिखा कि राजोद्यान, राजा का जो उद्यान है, जो प्रमुख उद्यान है, उस राजोद्यान का प्रमुख द्वार है, वह कितना ही गगनचुंबी, कितना ही भव्य हो, उसकी शिल्पकला कितनी ही सुंदर क्यों नहीं हो, वह यह नहीं कहता कि हम में आकर सारा रास्ता समाप्त हो जाता है, सारा सौंदर्य, सारे वृक्ष, सारे पत्र, पुष्प, फल इत्यादि राजोद्यान में आकर ही समाप्त हो जाते हैं। असल गंतव्य, गंतव्य से आशय है वह स्थान जहां जाना है, यानी लक्ष्य स्थान उसे अतिक्रम करने के बाद ही है। अतिक्रम से आशय होता है पार करने के, पार करना, यानी असली गंतव्य स्थान तो उसे पार करने के बाद ही प्राप्त होता है। यही बताना उसका कर्तव्य है। फूल हो या पेड़, वह अपने आप में समाप्त नहीं है, वह किसी अन्य वस्तु को दिखाने के लिए उठी हुई अंगुली है, यानी किसी अन्य वस्तु को और अधिक स्पष्टता के साथ व्यक्त करने के लिए हम इनका प्रयोग, इनका उपयोग करते हैं। वह इशारा है और इस प्रकार इनके संकेतों के माध्यम से हम अपने भाव को और अधिक स्पष्ट कर पाते हैं। शिरीष तरु, तरु से आशय है वृक्ष। शिरीष का वृक्ष सचमुच पक्के अवधूत की भांति मेरे मन में ऐसी तरंगें, तरंगों से आशय है लहरें जगा देता है जो ऊपर की ओर उठती रहती है। इस चिलकती धूप में, चिलकती से आशय है तेजी के साथ चमकती धूप में इतना सरस वह कैसे बना रहता है।
निबंधकार यहाँ फिर से वही प्रश्न पूछता है कि इतनी कड़ी धूप में, इतनी चिलकती धूप में एक अवधूत की भांति शिरीष का यह पुष्प इतना सरस कैसे बना रहता है, अपने सौंदर्य को किस प्रकार से बिखेरता रहता है। क्या ये बाह्य परिवर्तन, जो ये बाहरी परिवर्तन है जिसमें धूप है, वर्षा है, आंधी है, लू है, अपने आप में सत्य नहीं है? क्या आंधी आना, लू लगना, इस प्रकार से धूप और वर्षा का होना, ये जो बाह्य परिवर्तन है, जो बाहरी रूप से इस पुष्प को और इस वृक्ष को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं, क्या इनमें कोई सत्यता नहीं है? क्या ये सत्य नहीं है? क्या ये अपना प्रभाव इस पुष्प पर नहीं छोड़ रहे हैं? हमारे देश के ऊपर से जो ये मारकाट, अग्निदाह, लूटपाट, खून खच्चर का बबंडर बह गया है, इन पंक्तियों के माध्यम से निबंधकार बहुत गहनतम बात कहना चाहता है। वो कह रहे हैं कि हमारे देश के ऊपर से जो ये मारकाट, हमारे देश में एक ऐसा समय निकला, एक ऐसी अवधि आई जब बहुत ज़बरदस्त मारकाट हुई, बहुत सारे निर्दोष लोग मारे, मार दिए गए, काट दिए गए, अग्निदाह, बहुत सारों को अग्निदाह, बहुत जगह पर आग लगा दी गई, आग के अंदर जल जला दिया गया, बहुत भारी लूटपाट किया गया, खून खच्चर किया गया, बहुत सारे लोगों का खून बहाया गया। इसका, इस प्रकार का जो बबंडर है, इस प्रकार का तूफान है, वह बह गया है। इस प्रकार से हमारे देश ने इस प्रकार से देखा कि बहुत सारी मारकाट हुई, बहुत सारी जगह को आग लगा दी गई, लूटपाट की गई, खून खच्चर किया गया, बबंडर इस प्रकार का आकर के बह गया। इस चीज़ को हमने देखा है। उसके भीतर भी क्या स्थिर रहा जा सकता है? शिरीष रह सका है, अपने देश का एक बूढ़ा रह सका था, ऐसा शिरीष रह सका है, उस प्रकार से हमारे देश का एक बूढ़ा रह सका था। और यहाँ पर संकेत कर रहा, किया जा रहा है महात्मा गांधी जी के लिए। महात्मा गांधी जी को, महात्मा गांधी जी को भी शिरीष के साथ में तुलनात्मक रूप से व्यक्त कर रहे हैं साहित्यकार हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का ये कहना है कि इस प्रकार हम अपने देश का एक बूढ़ा शिरीष की भांति रह सका है। क्यों मेरा मन पूछता है कि ऐसा क्यों संभव हुआ और ऐसा क्यों संभव हुआ, ऐसा साहित्यकार का मन बार-बार पूछता है, क्योंकि शिरीष भी अवधूत है, शिरीष वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर है। गांधी भी, महात्मा गांधी जी भी वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर हो सका था। और महात्मा गांधी जी ने भी इसी प्रकार से वायुमंडल से रस खींचकर, यानी भारत की जनता के द्वारा उन्हें जो समर्थन और शक्ति प्राप्त थी उसे प्राप्त करके वे एक अवधूत की भांति ही, एक शिरीष के वृक्ष की भांति ही अपने आप को कोमल और कठोर दोनों ही भावों में बनाए हुए थे। मैं जब जब शिरीष की ओर देखता हूं तब हूक उठती है। हूक से आशय है एक रोने की इच्छा होती है, एक वेदना उठती है, एक भाव उठता है, हाय वह अवधूत आज कहाँ है, कि वह अवधूत आज कहाँ पर है। उस अवधूत की आज बहुत अधिक मात्रा में आवश्यकता है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने अध्याय सत्रह साहित्यकार हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित ललित निबंध शिरीष के फूल पढ़ा।
शिरीष के फूल ललित निबंध से संबंधित अभ्यास प्रश्न लेकर हम अगले वीडियो में आपके समक्ष प्रस्तुत होंगे। तब तक नमस्कार।